तो उसके बावजूद भी जो लोग हैं वो पेड़ों को काटने में लगे हुए हैं। नीम के पेड़ हैं, ऐसे कई कीमती पेड़ों को जिन पे सरकार ने बैन लगा रखा है उनको काट रहे हैं। और जो यहाँ के कर्मचारी हैं, फॉरेस्ट ऑफिसर हैं, रेंज ऑफ रेंजर हैं, वो सब आँखें मूंदे हुए हैं, किसी से कोई मतलब नहीं है। अच्छा, लोनारी खेड़ा
हाँ, कहाँ जाते हो?
जाए नहीं बस यहाँ तक हम खबर बनावे आना है तो। लखनऊ के बिजनौर थाना अंतर्गत ग्राम लोनारीखेड़ा में लगातार पेड़ों की अंधाधुंध कटाई चल रही है, जबकि कोरोना काल में सभी ने देखा कि ऑक्सीजन की कितनी किल्लत थी। जो सिलेंडर एक हज़ार दो हज़ार रुपये का था वो तीस हज़ार पचास हज़ार साठ हज़ार रुपये में बिक रहा था ऑक्सीजन का। तो उसके बावजूद भी जो लोग हैं वो पेड़ों को काटने में लगे हुए हैं। नीम के पेड़ हैं, ऐसे कई कीमती पेड़ों को जिन पे सरकार ने बैन लगा रखा है उनको काट रहे हैं। और जो यहाँ के कर्मचारी हैं, फॉरेस्ट ऑफिसर हैं, रेंज ऑफ रेंजर हैं, वो सब आँखें मूंदे हुए हैं, किसी से कोई मतलब नहीं है। पेड़ों की कटाई लगातार चल रही है और जो ठेकेदार हैं वो पूरी दबंगई के साथ यहाँ पर दिन रात पेड़ों की कटाई कर रहे हैं। जहाँ पे हम इस समय खड़े हैं लोनारीखेड़ा के इस मार्ग पे नीम और कई पेड़ जो है, कई तरीके के पेड़ लगभग दिखाएंगे हमारे कैमरामैन, बहुत सारे पेड़ उन्होंने काटे हैं। सबका उन्होंने रात में कटाई करते हैं, दिन में भी कटाई करते हैं। क्या सिस्टम है कि vanvibhag या जो भी इसके जिम्मेदार अधिकारी हैं उन तक क्या ये बात नहीं पहुंचती है, या उन लोगों ने आंखें मूंद रखी हैं। कई बार ठेकेदार कहते हैं कि हमने जो है सबको मैनेज कर रखा है, हमारा कुछ नहीं हो सकता है और कोई कुछ नहीं कर सकता, हम सबको मैनेज करके चलते हैं, दिन में कटाई करें या रात में कटाई करें, ये हमारा अपना मामला है। पर जागरूक होने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि पिछले कई सालों में देखा गया उत्तर प्रदेश की सरकार ने करोड़ों पौधारोपण कराए और गिनीज बुक में भी अपना नाम दर्ज कराया कि और मानक रखा कि हम जो है 127 वर्ग किलोमीटर के हिसाब से जो है जंगल वन रक्षा बनाएंगे जिससे पर्यावरण शुद्ध हो और ऑक्सीजन लेवल बढ़े। ये देखिए बड़े बड़े पेड़ जो हैं उनको काटा गया। पेड़ लगाना तो आसान होता है, पर उसको संरक्षित करके रखना, फिर वो बड़ा हो, पौधा बड़ा हो, ये सौ लगाने पे दस तैयार होने वाली बात है। उसके बावजूद भी लोग कटाई कर रहे हैं और जिम्मेदार अधिकारीगण इस पे आंखें मूंदे हुए हैं, कोई कार्रवाई नहीं कर रहे हैं। ठेकेदार के हौसले बिल्कुल बुलंद हैं और वो दिन रात अंधाधुंध यहाँ बिजनौर थाना अंतर्गत माती ग्राम क्षेत्र में, लोनाई खेड़ा में, ठकुराई खेड़ा में लगातार दिन रात पेड़ों की कटाई कर रहे हैं। वीडियो जर्नलिस्ट पीयूष पांडे के साथ प्रशांत बाजपेयी, लखनऊ।